तो गाइज़ आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो भी प्रॉब्लम जो है फेस करने को मिल रही है कैंडिडेट्स को रिज़ल्ट से रिलेटेड, उसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए, आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका रिज़ल्ट शो नहीं हो रहा है, वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है या कोई और इशू है जिसके कारण जो है आप लोगों का रिज़ल्ट नहीं आ रहा है। तो अगर सबसे पहला जो स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगी, प्लीज़ उसको फॉलो करना because बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मैंने कल की वीडियो में भी आप लोगों से शेयर किया था। तो जिस कैंडिडेट का रिज़ल्ट नहीं निकल रहा है और पहले उसको पता नहीं था कि हमें एनरोलमेंट सर्टिफिकेट भी सबमिट करना था, अपलोड करना था, वो किसी रीज़न से अगर अपलोड नहीं कर पाया है या कर पाई है, तो प्लीज़ आप लोग जो है फिफ्टीन मई से पहले पहले या आज ही कर दीजिए, अपने एनरोलमेंट सर्टिफिकेट को अपलोड कर दीजिए, जिसके कारण जो है आप लोगों का रिज़ल्ट आगे फर्दर जब वो न्यू डेट अपनी बताएंगे, मे बी ट्वेंटिएथ को नया रिज़ल्ट आएगा जिन कैंडिडेट्स ने एनरोलमेंट सर्टिफिकेट नहीं अपलोड किया था और जिन्होंने अभी कर दिया है, ठीक है, उनके लिए। एंड बाकी जिनका रिज़ल्ट आ गया है, मैंने मैंने कॉन्ग्रेचुलेशंस आप लोगों को। एंड जिनका नहीं आया है या उन्होंने अपने ओ एम आर शीट में एनरोलमेंट नंबर गलत फिल किया था, रोल नंबर गलत फिल किया था, या नेम में कोई मिस्टेक की थी, तो गाइस इस चीज़ के बारे में हम एक सेपरेट वीडियो अपनी रखेंगे। कंफर्म करना पड़ेगा आगे bci से कि किस तरीके से क्या कुछ सोल्यूशन हो सकता है इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हो, बार काउंसिल ऑफ इंडिया को पर्सनली आप लोग कॉल करके पूछ लीजिए या फिर उनको मेल सेंड कर लीजिए। अब एक कैटेगरी तो ऐसी है कि कैंडिडेट से बोल रहे हैं कि हमने अपने जो रिवाइज्ड आंसर की आई थी उसके हिसाब से हमारे जो मार्क्स हैं वो इतने आ रहे हैं एंड वहाँ पर फेल शो हो रहा है। तो गाइज़ क्या पता ऐसी प्रॉब्लम हो कि आप लोगों ने जो भी अपना डॉक्यूमेंट्स या फिर आपने एनरोलमेंट सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया होगा, या फिर जो भी उन्होंने उनकी तरफ से रिक्वायरमेंट्स थी वो आपने फुलफ़िल ना किए हों, जो भी आप लोगों का नेम था वो आपने गलत फिल कर दिया हो, कुछ भी रीज़न आप अगर आप लोगों ने करेक्ट इन्फॉर्मेशन वहाँ पर ओ एम आर शीट में फिल की हैं जिसके कारण वहाँ पर फेल शो हो रहा है, तो ऐसा अगर आपने किया है तो प्लीज़ उसको एक बार थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा और इसका भी सॉल्यूशन आप लोगों को बताएंगे, या फिर आप bci को डायरेक्ट कॉल करके पूछ लीजिए, ठीक है। और अब आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी हैं जिनका रिज़ल्ट जो है वो उन्हीं की गलती से शो नहीं हो रहा है, या तो वो गलत अपना एनरोलमेंट या फिर रोल नंबर पुट कर रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ, जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि अपनी जो डेट ऑफ बर्थ अपने डॉक्यूमेंट्स में फिल करोगे रजिस्ट्रेशन के टाइम आप लोगों को ध्यान रखनी है, तो सेम जो भी आपने अपना फॉलो किया था AIBE-17 की रजिस्ट्रेशन के टाइम, सेम वही चीज़ें आप लोगों को अपने रिज़ल्ट के लिए फॉलो करनी पड़ेंगी जब भी आप लोगों का रिज़ल्ट जो है निकल पाएगा।
एंड जो आ, किसी की तो साइट ही ओपन नहीं हो रही है तो प्लीज़ आप लोग जो है थोड़ा वेट कर लीजिए अगर अभी भी रिज़ल्ट नहीं निकला है तो। और जैसा कि मैंने देखा है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स का रिज़ल्ट बाय मेल ही उनको आ गया है जिनका नहीं आया था, तो आप लोग अपनी मेल को चेक कर लीजिए, क्या पता आप लोगों का रिज़ल्ट वहाँ पर आ गया हो। और अगर फिर भी आप लोगों को रिज़ल्ट से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि एनरोलमेंट सर्टिफिकेट जिसने अपलोड नहीं किया था, प्लीज़ अपना एनरोलमेंट सर्टिफिकेट अपलोड कर लीजिए ताकि आप लोगों का रिज़ल्ट जो है वो मई में ही आ जाए। उसके बाद अगर आप लोग अभी अपना एनरोलमेंट सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करोगे तो कोई भी पॉसिबिलिटी आप लोगों के पास नहीं रहेगी कि रिज़ल्ट आप लोगों को मिले, ठीक है। और जिनका भी आ गया है या जिनका नहीं आया, होप सो आप लोगों का रिज़ल्ट जो है वो जल्दी ही आ जाए। और आप लोग ये प्रोसीजर जो मैंने आप लोगों को बताए हैं प्लीज़ उनको फॉलो कर लीजिए। बाकी हम भी अपनी तरफ से कोशिश करेंगे जो भी सॉल्यूशन है जिनका नहीं निकल रहा है या जिनका फेल शो हो रहा है उनका भी हम देखते हैं क्या कुछ होगा, ठीक है। तो गाइज़ होप सो आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.